कहते हैं कि प्यार सूरत और सीरत का मोहताज नहीं होता, न धर्म देखता है न जाति, न ऊंच न नीच। बस एक बार प्यार होने की देर है और फिर अपने इस प्यार को मुकम्मल करने के लिए, अपने इस प्यार को कामयाब बनाने के लिए हर जो कोशिश होती है वो प्रेमी युगल की तरफ से की जाती है और शादी करके ही प्रेमी युगल मानते हैं। लेकिन आज एक बेहद ही खूबसूरत और अनोखी लव स्टोरी या शादी की कहानी आप इसे कह सकते हैं, जो लेकर हम आपके सामने हाजिर हुए हैं, जिसे देखकर आप भी सोच में पड़ जाइएगा कि आखिर ऐसा प्यार भी होता है। जी हाँ, हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज जो कहानी हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो किसी आम इंसान की नहीं बल्कि एक ऐसे प्रेमी युगल की है जिसमें लड़की मात्र चार फुट की है और लड़का साढ़े चार फुट का। इन दोनों के बीच प्यार होता है और फिर ये प्यार शादी में बदल जाती है। कहाँ की है ये लव स्टोरी, किस तरह से इस चार फीट की लड़की ने साढ़े चार फीट के लड़के से प्यार किया और फिर परिवार के रजामंदी के साथ इन दोनों की शादी करवाई गई है, इसकी पूरी स्टोरी आपको सुनाते हैं। बता दें कि जोधपुर के रहने वाले साढ़े चार फीट के सॉफ्टवेयर इंजीनियर पवन की चार फीट की शिवानी से शादी हुई है। यह शादी लोगों के बीच चर्चा का विषय बनी हुई है। उनकी शादी की कहानी किसी फिल्म स्टोरी से कम नहीं है। चेन्नई की कंपनी में पोस्टेड पवन ने शिवानी को पहली बार देखते ही मन बना लिया था कि अब उनकी लाइफ सेट हो चुकी है। दरअसल हाल ही में मेहता शहर के उनतीस साल के भांजे सॉफ्टवेयर इंजीनियर पवन सुथार की जोधपुर में चौबीस साल की स्केच आर्टिस्ट शिवानी से शादी हुई है। पवन सुथार सितंबर दो हज़ार इक्कीस में जोधपुर में अपनी मौसी के घर गए हुए थे। इसी दौरान उनकी मुलाकात शिवानी से हुई थी। वहां दोनों में गपशप हुई। बातों ही बातों में दोनों की आंखें चार हो गई और उन्हें पता ही नहीं चला कि कब उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया। यही दोनों ने अपने दिलों का हाल एक दूसरे को बताया और घंटों फोन पर बातें होने लगी। दोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने लगे। इसके बाद पवन ने अपने और शिवानी के परिवार से शादी की बात की। दोनों परिवार शादी के लिए सहमत हो गए और इन दोनों की शुक्रवार को शादी करा दी गई। बता दें कि शुक्रवार को तय कार्यक्रम के मुताबिक जोधपुर में पवन और शिवानी की शादी हुई है। इस शादी में पहुंचे मेहमानों से लेकर वहां मौजूद हर शख्स ने दुल्हा दुल्हन के साथ फोटो खिंचवाने और सेल्फी लेने को लेकर जबरदस्त क्रेज दिखा। बता दें कि दूल्हे पवन के मामा बंटू शाह ने बताया कि पवन पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। उसकी दुल्हन शिवानी पेंसिल स्केच बनाने में माहिर है और दोनों काफी खुश मिजाज हैं। दूल्हे पवन ने बताया है कि जब उन्होंने पहली बार मौसी के घर शिवानी को देखा तो बस उसे देखते ही रह गए। उन्हें वहीं ये एहसास हो गया कि अब लाइफ तो सेट हो चुकी है। शिवानी के साथ वो खुश हैं। उन्होंने सभी लोगों का शुक्रिया भी अदा किया और उनकी जोड़ी को आशीर्वाद देने की बात भी कही। तो वो कहते हैं ना, रब ने बना दी जोड़ी, कुछ ऐसी ही लव स्टोरी हमें जोधपुर से देखने को मिली है, जहां चार फीट की इस लड़की को साढ़े चार फीट के लड़के से प्यार हो जाता है और इस प्यार को मुकम्मल बनाने के लिए इसमें शादी इन दोनों ने की है और परिवार वालों के सहमति से उनके आशीर्वाद के साथ इन दोनों ने शादी रचाई है और यही वजह है कि ये शादी इस वक्त चर्चा का विषय बनी हुई है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।